तो यार आज की इस वीडियम हम लोग टेसला बॉट के बारे में बात करने जा रहे हैं तो आप लोग उनमें से बहुत सारे लोगों ने तो अभी तक समझ भी लिया हुआ और जान भी लिया हुआ कोशिस करेंगे और फिर एक पॉब्लिक परस्पेक्टिव से भी देखने ही कोशिस करेंगे कि हमारा जो यह टेसला बॉट है वो हमारे नॉर्बल लाइफ में या फिर हमारे परसनल लाइफ में कितना ज्यादा यूसफुल हो सकता है और इसके क्या-क्या प्रोज और कॉन्स हो प्रोज तो सबसे पहले कुछ स्पेसिफिकेशन देख लो कि यह टेसला वॉट क्या है और क्या नहीं तो आपके स्क्रीन पर अभी आपको डिस्प्ले हो रहा होगा कि देखो इसका वेड्ट यहां पर आप लोग देख सकते हो कि इसका वेड्ट यहां पर 125 लैप्स है ठीक ह और स्क्रीन पर तो आपको डिस्प्ली हो रहा होगा हाइट हमारे नॉर्मल इंसानों जैसे रहेगा पाँच फूट आठ इंच का इसका हाइट रहने वाला है स्पीड जैसे हम नॉर्मली हम चलते है देखो हमारा एवरेज यूएन का स्पीड जो होता है वो लगभग 5 miles per hour का होता है स्पीड हमारा तो लेकिन इस टेसला बॉट में लगभग लगभग आप 5 miles से लेकर के 7 miles per hour तक का स्पीड देख सकते हो और यहाँ पर एक काफी तगडी चीज उन्होंने मेंशन किया है कि वहाँ पर इस टेसला बॉट में यह लोग 40 तरह के एक्ट्वेटर का यूज कर रहा है तो यह जो 40 तरह की यह लोग एक्ट्वेटर का यूज करने वाले इसको हम लोग तोड़ा समझते देखो आपके स्क्रीन पर यहाँ एक image डिस्प्ले हो रहा होगा कि वो लोग किस-किस जगा पर और किस-किस जॉइंट पर एक्ट्वेटर यूज करेंगे और इस एक्ट्वेटर से वो अलग-अलग movement जिस तरह की movement एक normal human कर सकता है उस तरह की movement वो लोग उनका जो टेसला बॉट होगा वो perform कर सकता है easily यह चालिस तरह के mechanical actuator है जो वो लोग अलग-अलग joints पर यूज करेंगे ताकि वो अलग-अलग human के movement को copy करके यहां पर यूज कर सकते हैं और अगर मैं आपको इसका detail में थोड़ा सा और बताओ कि यह कब तक launch होगा अगर आप लोग जाना चाहते हो तो यहां पर Elon timeline मतलब Elon timeline डबल coated अंदर Elon timeline मतलब आप समझ सकते हो कि वो लोग बोल रहे हैं कि अगले साल इसका वो लोग first prototype launch करेंगे लेकिन भाई लोग मुझे यहां पर थोड़ा सा डाउट होता है क्योंकि यह जो timeline है यह Elon timeline है ठीक है तो यहां पर Elon भाईया का timeline मुझे लगता है कहीं और ही चलता है उनका timeline भाई normal human के perspective या फिर तो आपको कुछ-कुछ दिखे रहोंगे images की यहां पर आप क्या-क्या इसमें होगा और अगर मैं बता हूँ कि जैसे हम लोगों ने movies में देख रहा है कि भाई यहां पर robots specially इस तरह कि युवन आइड robots जो होते है वो इंसानों को take over कर लेते हैं और उसके बाद हम ही पर rule करने लगते हैं तो लेकिन इस robot में ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि यह हम पर rule करने लगेगा जैसे कि आप लोग ने बहुत सारे बॉलिवीट में देखा वक्ति इस तरह कि इस वाले जो यह वाला जो टेस्ला बाट होने वाला इसमें वैसा कुछ नहीं होने वाला है क्योंकि इसे यूजर फ्रेंडली बनाया जाए और बनाया जाएगा उन्होंने बोला है और साथी साथ अगर कोई human चाहे अगर कोई human च उस मशीन को यानि वीस टेसला बाट खुद ही ठेकवर कर सकता अ उस पर खुद publi और कर सकता और देखते हैं कि में जुकत्य होता है कि से स्कोप के अगर पबलिक वह यह यह टेस्ला बॉर किस तरह करेगा यह टेस्ला बोक कुछ ऐसे काम करेगा जो हम किसी और से करवाते हैं जैसे कि हमारे घर में सर्वेंट्स वगेरा हम लोग रखते हैं basically तो वू सारे काम जैसे कि वरतना होने काम ठीक है और गेट वगेरा खोलने हैं काम कि आप यहां अपना घर से गाड़ी निकालते हो तो आपके गाड़ी मतलब गेट खोल दे आपके घर का गेट खोल दे वो और क्या करें मालो कुकिंग वगएर तो मुझे नहीं लगता है कि शायद कर पाएगा लेकिन हाँ आगर आप इसे यह बोलोगे कि भाई जाओ और बाजार से जाकरके एक कि किलो सब्जी लेकर आओ खर बोलोगे कि एक किलो आलू ले आएगा वहाँ से इस काम के वो यह काम इसमकुछ तरह ág कर सकता है यह आप आपके घर में कुछ कमफी सफयżen Con provisions in the king की बहुत अच् helmets हे व shed में क्या होता है कि वहां पर गेट खोलने के लिए एक परसन या फिर दो परसन रहते कि जब कोई एंटर हो रहा होता है तो उनका वेल्गम करता है और उसके बाद वह को कुलता है तो यहां पर इस तरह के काम टेसला वाट से करवाए जाएंगे अब जब भी कोई नई टेकनलोजी आती है तो वो साथ-साथ एक और इशू लाती है अनिम्प्लाइमेंट का इशू कि देखो जैसे कि मैंने आपको बोला कि यह बेसिकली जो हमारे घर में सर्वेंट समलोग रखते हैं उनके काम यह इसली कर सकता है तो आप तो बोलोगे कि भाई तब तो यह सर्वेंट का जो भी जॉब है तो वहां पर तो इसे टेक ओवर करी लेगा और रूल ओवर करी लेगा तो हाँ यह सही भी है और यह सही भी नहीं भी है क्योंकि देखो अभी भी इस युमिनाइट रोबोट को लगभग 10 साल लग जाएंगे मुझे लगता है 10 सा बोट या फिर इस तरह की युमिनाइट रोबोट को खुद के लिए ठीक है तो अगर आप लोग बोले कि भाई हाँ इस तरह कि अगर यह काम करेगा तो यहां पर इन कैटेगरी या फिर इस तरह के काम जो दूसरे लोग करते वहां पर उन्हें अनिम्प्लाइमेंट का सामन आफ़ारा काम इसली हो कम खर्च में हो और एफिशेंट में हो तो यहां पर देखो हम क्या करते हम योमें सोते हैं काफी गलतीया करते लेकिन इस तरह के रोबोट कलती करने का मतलब pu chances काफी कम रहता उनके लिए हमारे comparison में इसलिए हम लोग इस तरह के auto driver मतलब की driverless वाले car के पीछे भाग रहे क्योंकि हम humans काफी जादा बुरे driver आप मानो या फिर ना मानो लेकिन हम लोग काफी बुरे driver ठीक है क्योंकि हमारा brain क्या हुद है हमारे brain को challenges पसंद ठीक है और इस तरह जो driving जैसे जो काम होता है यह एक समय पर शुरू शुरू में सीख रहे तब भाई आप बोलोगे कि हाँ ठीक है मुझे तो मज़ा आ रहा लेकिन आप जब सीख करके एक-दो साल या फिर 6-7 म हम driving effortlessly करने लगते हैं और जब हम लोग effortlessly driving करने लगते हैं तो हमारा ध्यान वहां से काफी बाहर हट जाता है और इस वाजे से काफी सारे accidents भी होते हैं तो देखते हैं कि यह टेस्ला वाट आखे future में क्या-क्या कमाल करता है तो अगर आपको यह वाली वीडियो पसंद आई ऺज़ आपको यह वीडियो